जैसे हमाई पास data एक जोली कॉलम में कुछ इस तरह से सीरियल नभबर में आएफ नेम सर नेम ठीक है स्тरव में अब यह data एक ही कोलम में झीक है cooking इसको अलगलब कॉलम में डिवाइड़ करना है इस पर क्लिक करेंगे data को टेक्स्ट कॉलम करेंगे फिक्स विट पर रखेंगे और यहां पर next करेंगे और फिर यहां पर click करके हम बताएंगे कहां पर अलग-अलग column में करना है फिर finish करेंगे तो यह data को अलग-अलग column में डाल देंगे इसी example को आप ऐसे ले सकते हैं कि आपका data यही वाला इस तरह से था serial number, name, fname, surname ठीक है और अब आपको अलग-अलग column में डालना है तो text पर column पर click करेंगे अब delimited पर click करेंगे और delimited में आप बताएंगे semicolon है, comma है आपने कहा के भाई comma है अगर comma semicolon space नहीं है कोई और निशान है तो वो निशान आप अधर में जाएंगे यहां बता देंगे तो यहां मनें बताए comma के साथ है next करेंगे तो फिर कहा है कहा रखूं मैं इसको तो मैंने कहा यहां पर रखे, click करें और इसको finish कर देंग कहा है